आज मैं आपके साथ puliyogare rice की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। टर्मरिक राइस भी बोलते हैं इनको, स्पाइसी होता है, टैंगी होता है और आप साउथ के साइड जाएंगे ना तो किसी भी टेम्पल में ये आपको प्रसाद के रूप में मिलेगा। लेकिन puliyogare rice बनाने से पहले पुलियोगरे मसाला कैसे बनाते हैं चलिए वो देख लेते हैं। मसालों के परफेक्ट मेजरमेंट के लिए आपको आपके किचन में जो भी चीज़ें सही लगती है, कंफर्टेबल लगती है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पे कटोरी यूज़ की है। कढ़ाई में एक कटोरी चने की दाल, एक कटोरी उड़द की दाल, वन फोर्थ कटोरी साबुत मेथी, वन फोर्थ कटोरी साबुत काले मिर्च, वन थर्ड कटोरी साबुत जीरा और साथ में वन थर्ड कटोरी तिल डालेंगे और इसी कटोरी से एक कटोरी करी पत्ता डालेंगे। सारी चीज़ों को लेकर गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करते हुए पंद्रह मिनट तक भूनेंगे। दाल का जो कच्चापन है वो हमें कम करना है। तो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं दाल का जो कलर है वो भी चेंज हो गया। पंद्रह मिनट तक हमने भून लिया। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। एक बार चेक कर लेते हैं कड़ी पत्ता, ये देखिए कितने अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। तो क्रिस्प हो गए मतलब कि सारी चीज़ें भुन गई है। गैस का फ्लेम ऑफ करके प्लेट में निकाल लेते हैं। मसालों को जो है वो ठंडा होने देते। जब ये ठंडी हो जाएगी तब पीस लेंगे। पानी बिल्कुल ऐड नहीं करेंगे, सूखा पाउडर बनाना है और आपको इसे छन्नी में छानने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये बहुत अच्छे से पिस जाते हैं मिक्सी में, बढ़िया सा पाउडर तैयार हो जाता है। अब हम इसमें और कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच हल्दी, एक कटोरी धनिया पाउडर। धनिया पाउडर पहले से पीस कर रखी है फिर डाल रहे हैं। चाहे तो साथ में भी धनिया पीस सकते हैं, लेकिन जो धनिया वो अच्छे से नहीं पीसती है, मोटी मोटी सी रह जाती है तो अच्छी नहीं लगती खाने में, इसीलिए धनिया का पाउडर अलग से पीस कर रखे हैं, फिर पाउडर मिक्स कर रहे हैं। तो सेम कटोरी से, जिस कटोरी से हमने दालें ली है ना, उसी कटोरी से एक कटोरी धनिया पाउडर, एक कटोरी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हींग। हींग की क्वांटिटी अगर आप थोड़ा बहुत ज़्यादा कर देते हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि आजकल हींग बहुत लाइट फ्लेवर में आते हैं। तो अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे और ये पुलियोगरे मसाला बनकर तैयार हो गया है। कंटेनर में स्टोर करके बाहर आप वन टू मंथ के लिए रख सकते हैं। फ्रिज में तो छः महीना साल भर के लिए भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। वैसे तो हमारे घर में ये मसाले एक महीने से ज़्यादा नहीं चलने वाला, क्योंकि साउथ की डिश हम सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद है। तो पुलियोगरे मसाले तो बन गए। अब चलिए puliyogare rice पाँच मिनट के अंदर अंदर कैसे बनती है एक बार देख लेते हैं। कढ़ाई में दो चम्मच तेल, तेल जब गर्म हो जाए तो छोटे चम्मच एक चम्मच राई, एक चम्मच चने की दाल, एक चम्मच उड़द की दाल, दस से बारह करी पत्ता, एक सूखी लाल मिर्ची और थोड़ी सी पीनट डाली है। और ये जो राइस है ये मैं सिर्फ दो लोगों के हिसाब से बना रही हूँ। आप जितने लोगों के लिए बनाइएगा सारे इंग्रेडिएंट उसी हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। पीनट को पहले हम भूनेंगे, गोल्डन ब्राउन होने देंगे, नहीं तो पीनट कच्चे कच्चे दांत में चिपकते हैं, खाने में अच्छे नहीं लगते। तो पीनट भुन गए तब हम यहाँ पे इमली का पल्प डाल रहे हैं। इमली को पहले पानी में फूलने दिया था, फिर उसका पानी यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो रेडीमेड पल्प आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी गैस का फ्लेम हमने लो रखा है। साथ में थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। और ये जो इमली का पल्प है ये क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा डाली हूँ। अगर आपको खट्टा बहुत पसंद है तो आप और भी ज़्यादा ले सकते हैं, खट्टा कम पसंद है तो इमली की पल्प की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। साथ में दो चम्मच पुलियोगरे मसाला डाल देंगे। बस इनको एक बार मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। गैस का फ्लेम अभी भी हमने लो रखा है। अब हम जो ये मसाले मिक्स हो गए हैं तो साथ में डाल देंगे राइस। राइस पहले से कुक करके रखी है, ठंडी हो चुकी है राइस, फिर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो लेफ़्ट ओवर राइस का भी इस तरह से बना सकते हैं। राइस को अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम अभी हमने मीडियम रखा है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और चावल को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करके, अगर लगे कि मिक्स नहीं हो रहे हैं तो आप थोड़ा बहुत पानी भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे पानी नहीं डाला, ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। थोड़ी सी धनिया पत्ती स्प्रिंकल करेंगे, मीडियम फ्लेम पर मिक्स कर लेते हैं और फिर ये अच्छे से सेट हो गए हैं। जो पुलियोगरे rice है वो बनकर तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप चाहें तो ये राइस टिफ़िन लंच बॉक्स में भी कैरी कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और अगर रेसिपी पसंद आते हैं तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा।
Like, subscribe.
Video पसंद आते हैं तो मेरी मोटिवेशन के लिए ज़रूर लाइक कीजिएगा, मुझे खुशी होती है। और साथ में राइस के साथ यहाँ पे चावल के फुलके हमारे यहाँ चरौरी बोलते हैं, आपके यहाँ क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर रेसिपी ट्राई करते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसे बने। मैं फिर मिलती हूँ किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, happy cooking.